Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एनएमसी ने इस साल 40 medical college को डी recognise कर दिया है, यानी कि medical college के लिए एनएमसी का इंस्पेक्शन होता है और उन इंस्पेक्शन में अगर कुछ खामियाँ पाई जाती हैं तो उस College को डी recognise कर दिया जाता है। तो अभी इन दो महीने के अंदर 40 medical college को डी recognise किया गया है। अभी ये जो आप देख रहे हैं, इसमें एनएमसी ने फोर्टी medical college को डी recognise किया है, जिसमें एक अरुणाचल प्रदेश की पुरानी medical college है और इसमें अभी हंड्रेड medical college ऐसे हैं, तमिलनाडु, गुजरात, आसाम, पंजाब, आंध्र प्रदेश, त्रिपुरा, पौंडीचेरी और वेस्ट बंगाल। इन कॉलेजों, इन स्टेट के कॉलेजों को भी अभी रडार पर रखा गया है, यानी कि इनका इंस्पेक्शन दोबारा होना बाकी है। अभी ये अपनी कमियाँ पूरी कर लेते हैं तो इनको recognise कर दिया जाएगा। अगर इनमें कुछ कमियाँ पाई जाती हैं तो इनको डी recognise कर दिया जाएगा इस साल के लिए। एनएमसी के इंस्पेक्शन में ऐसे पहले भी होता आया है, तो इनमें जो medical college में कमियाँ पाई गई हैं वो कमियाँ सबसे पहले सीसीटीवी कैमराज की कमियाँ पाई गई हैं। एनएमसी ने काफी बार पब्लिक नोटिस में भी ये कहा है कि हर एक medical college में सीसीटीवी कैमराज होने चाहिए और कॉलेजों को भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, स्टेट को भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कि हर एक medical college के लैब में, क्लासरूम में इसमें सीसीटीवी कैमराज होना जरूरी है। इसके अलावा जो अटेंडेंस है स्टूडेंट की, हर एक medical college में हर एक ईयर में स्टूडेंट को 75% अटेंडेंस जरूरी है, तो वो अटेंडेंस होनी चाहिए, बायोमेट्रिक अटेंडेंस होनी चाहिए। उसमें मैनुअल जो रजिस्टर में अटेंडेंस लेते हैं ऐसा नहीं होगा, वो बायोमेट्रिक अटेंडेंस होगी और बायोमेट्रिक जो मशीन है वो आधार से लिंक होगी, यानी कि स्टूडेंट अंगूठा या फिंगर लगाएँगे उसके बाद उनकी अटेंडेंस काउंट होगी। तो ऐसा पहले सभी को नोटिस दे रखा है एनएमसी ने। काफी medical college में इसकी भी कमियाँ पाई गई हैं। इसके अलावा जो फैकल्टी का रोल है वो प्रॉपर तरीके से medical कॉलेजेस में नहीं पाया गया है, इसके कारण इन medical college को डी recognise किया गया है। दूसरी जो कमी है वो कमी यह है कि जो प्रोफेसर हैं, जो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, यानी कि medical college की फैकल्टी है, वो नए medical college में ट्रांसफर कर दी गई है। पहले भी इस प्रकार के मुद्दे उठे हैं कि जो नए medical college ओपन हो रहे हैं, इन दो तीन साल में काफी medical college ओपन हो रहे हैं, तो प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर की कमियाँ तो रही हैं। नई वैकेंसी फिल करने की बजाय पुरानी वाली जो medical college हैं उन्हीं की फैकल्टी ट्रांसफर करके न्यू medical college में उनको ट्रांसफर किया गया है, जिनके कारण पुरानी medical college में उनकी कमी हो गई है। और जो पुरानी medical college हैं उनके जो जूनियर डॉक्टर्स हैं उसमें वो सीनियर डॉक्टर्स की पोस्ट पर दिखाए गए हैं और फुल स्ट्रेंथ दिखाई गई है, तो ये भी कमी पाई गई है एनएमसी के इंस्पेक्शन के दौरान। अभी आपको इसमें बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इसमें जो सीटें इफेक्ट होंगी इसमें वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि कॉलेज को अपील करने का राइट है। प्रीवियस ईयर में भी हमने देखा है कि जिस कॉलेज की, जिस कॉलेज को डी recognise किया जाता है वो अपील करते हैं एनएमसी के पास में और उनको वापस recognise कर दिया जाता है। तो ये पॉइंट समझने वाली बात है इसमें कि अगर कॉलेज चाहता है, कॉलेज चाहता है तो वो फर्स्ट अपील एनएमसी को कर सकता है। वो कब तक कर सकता है? थर्टी डेज के अंडर कर सकता है, जब से उसका recognise कैंसिल हुआ है। जिस डेट से उनका recognise कैंसिल हुआ है उसके थर्टी डेज के अंदर वो अपील कर सकते हैं एनएमसी को। और वो second अपील, वो ये college second appeal union health ministry को भी कर सकते हैं। Second appeal union health ministry को भी कर सकते हैं। तो ये जो मामला है ये दो महीने के अंदर अंदर सेटल हो जाएगा। जो medical college में कमियाँ हैं वो अगर medical college पूरी कर लेते हैं तो वो अपील कर सकते हैं, और अगर एनएमसी का फिर से इंस्पेक्शन होगा और ये कमियाँ दूर हो जाती हैं, एनएमसी को इसमें कोई कमी नहीं मिलती है, तो कॉलेज को recognise कर दिया जाता है। ये हमने प्रीवियस ईयर में भी देखा है और इस साल भी हो सकता है, तो इसमें आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। कोई स्टेट ये नहीं चाहता कि उसके medical college में कमियाँ रहें, उनके medical college को डी recognise किया जाए पूरे ईयर के लिए, और इतने सारे medical college को तो डी recognise करने से काफी सारा इफेक्ट पड़ता है, स्टेट को भी पड़ता है, सेंटर को भी पड़ता है। इसलिए ये अपील करते हैं हर साल। हमने प्रीवियस ईयर में हमने देखा है कि अपील करते हैं और उसके बाद में कॉलेज को मान्यता मिल जाती है। इसमें अभी हमने पिछले साल बीएमएस की कंडीशन में भी देखा था, हालाँकि ये दोनों मिनिस्ट्री अलग-अलग हैं, लेकिन bams की कंडीशन में भी देखा था कि first round में काफी सारे कॉलेजेस को मान्यता नहीं मिली थी, वो second राउंड में आए थे, mop up राउंड में आए थे। तो इसमें अभी काफी समय है Counselling स्टार्ट होने में, और ये दो, दो, दो महीने का जो समय दिया गया है इसके दौरान ही ये कॉलेज अपील कर सकते हैं, और मैं सोचता हूं ये कॉलेज अपील करेंगे भी, क्योंकि इतनी सारी सीटें हैं और इन सीटों का लॉस नहीं होगा, ऐसा पॉसिबिलिटी है इसमें, क्योंकि ऐसा हमने प्रीवियस ईयर में देखा है। तो ऐसे आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है कि इतनी सारी सीटें ब्लॉक हो जाएँगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सीटें वापस आ जाएँगी, ऐसा मानना है, ऐसा प्रीवियस ईयर में हुआ है। तो ये जानकारी थी इन सीटों के, इन कॉलेजेस को डी रिकॉग्नाइजेशन के बारे में। बाकी अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी all india quota, state, ayush, veterinary सभी की बुक available है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इनमें खास बात यह है कि इनमें चॉइस लिस्ट दी गई है 2023 के लिए आपको कैसे चॉइस फिल करनी है, कौन सी चीजों का ध्यान रखना है आपको, इसमें बॉन्ड डिटेल और मेन बात यह है कि इसमें round wise, category wise, college wise पिछले 04 साल की कट ऑफ दी गई है, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन से स्टेट में College मिल सकती है। ऐसे ही state quota की बुक में भी हर एक स्टेट के Counselling प्रोसेस को समझाया है। इसमें बॉन्ड की डिटेल दी गई है, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड क्या-क्या है आपको उसके दी गई है और अदर जो प्रोसेस है उसके बारे में भी हर एक स्टेट के बारे में अच्छी तरह समझाया गया है। जो ओपन स्टेट है उसके बारे में भी अच्छी तरह समझाया गया है कि जिन कैंडिडेट्स को अपने स्टेट में government medical college नहीं मिल रही, private की fees ज्यादा है, तो वो अदर कौन-कौन से स्टेट में जहां ओपन स्टेट है वहां admission ले सकते हैं, उसके बारे में समझाया गया है। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। तो ये जानकारी थी College के रिकॉग्नाइजेशन और derecognisation के बारे में। आपको बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ये College इनको दोबारा से मान्यता मिलने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है, क्योंकि हर साल ऐसा होता है, आ, हर साल ऐसा हुआ आता रहा है, पिछले हमने एग्जाम्पल देखे हैं। तो इस वीडियो को आप लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।